मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एक 18 साल की लड़की का 5 बच्चों ने देरशामेक पार्क में गैंग रेप किया संदिग बच्चों में 2 की उम्र सिर्फ 12 साल है जिसकी वज़ा से उनके खिलाफ आपराधिक मुकतमा नहीं चलाया जा सकता जबकि 3 संदिग 14 साल के है बच्चों ने गैंग रेप का विडियो भी बना लिया है ये मामला जर्मनी का है पुलिस ने घटना से जुड़ी तमाम जानकारिया शेयर की है लेकिन स्थानिय मीडिया की रिपोर्ट में घटना की भयावत्ता सामने आई है इस केस को लेकर जर्मन है एक बच्चे को जज की सामने पेश किया गया बताया जाता है कि पीडिक लड़की मांसिक रूप से विकलांग थी मौजूदा कानुन के मताबक 12 साल के दो संदिग बच्चों पर आपराधिक मुकदमा नहीं चलाया जा सकता लेकिन उनके व्यावार को लेकर यूथ रूप से बूल गया एरिया में रहने वाले जाते हैं मीडिया रेपोर्ट के मताबिक बच्चे पीडित लड़की को जाड़ियो में ले गए और अपने अपने फोन से वीडियो भी बनाया कुट्तों के लागातार भॉपने के बाद स्थानिये लोग ने पुलिस को बुला जबकि एक व्यक्ति के बाहर आने पर पीडित महिला दिखाई दी संदिक तुरंत वहां से भाग गए एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि कापी अधिक हिंसा की गई थी पीडित महिला को होस्पिटल में भरती कराया गया वह संदिक बच्चों के बारे में जानकारी देने स में सफल रही इसके बाद पुलिस बच्चों तक पहुँच गई सुरक्षा बलो से जुड़े एक अधिकारी ने कहा कि हम सालों से आप राधिक जिम्मेदारियों तै करने के लिए उम्र सीमा घटाये जाने की मांग करते रहे हैं हाला कि जर्मनी के Association of Judge की प्रमुग जेंस ग कम नहीं करता